नमस्कार दोस्तों, RCN News में आपका हार्दिक स्वागत है। आज 9 अप्रैल 2019 है और आज की बड़ी खबरें कौन-कौन सी हैं, आइए जान लेते हैं। लेकिन इन बड़ी खबरों को जानने के पहले अगर आप चाहते हैं आपको आपसे संबंधित ताज़ा तरीन खबरें मिलती रहें तो आप RCN News channel से जुड़ सकते हैं। चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को दबा दें। बेल आइकन दबाने से यह फायदा आपको होगा कि अगर हम कोई भी वीडियो अपलोड करेंगे आपसे संबंधित तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाएगा। अब आइए पहली बड़ी खबर के बारे में जान लेते हैं। पहली बड़ी खबर उत्तर प्रदेश के इकतालीस हजार पुलिस भर्ती से जुड़ा हुआ है। इकतालीस हजार पुलिस भर्ती में जितने भी चयनित अभ्यर्थी हैं उन सभी अभ्यर्थियों का मेडिकल और पुलिस सत्यापन कार्य चालू हो गया है, जो कि 25 अप्रैल 2019 तक चलेगा। लेकिन 25 अप्रैल 2019 को जब मेडिकल और पुलिस सत्यापन कार्य पूरा हो जाएगा, उसके बाद अभ्यर्थियों का प्रशिक्षण होना बाकी रह जाएगा। लेकिन पहले चरण के प्रशिक्षण में कितने अभ्यर्थी जाएंगे और पहले चरण का प्रशिक्षण कब होगा, दूसरे चरण का प्रशिक्षण कब होगा और तीसरे चरण का प्रशिक्षण कब होगा, अब आइए इसके बारे में जान लेते हैं। पहले चरण का प्रशिक्षण 29 अप्रैल 2019 से शुरू होगा, जिसमें 23,541 अभ्यर्थी शामिल रहेंगे। लेकिन दूसरे चरण का प्रशिक्षण चुनाव को देखते हुए थोड़ा विलंब हो सकता है, क्योंकि पश्चिमी उत्तर प्रदेश में चुनाव होना है। और 11 नवंबर से 18,000 पीएससी के लिए चयनित अभ्यर्थियों का प्रशिक्षण शुरू होगा 11 नवंबर से। अगर आपको इसी प्रकार की जानकारी चाहिए तो आप चैनल से जुड़ सकते हैं। अब आइए दूसरी बड़ी खबर के बारे में जान लेते हैं। दूसरी बड़ी खबर 4 वर्षीय B.ED course से जुड़ा हुआ है। 4 वर्षीय B.ED course आप इंटर पास होने के बाद कर पाएंगे, लेकिन अगर आपके इंटर में 50% मार्क से कम है तब यह कोर्स आप नहीं कर पाएंगे। इस कोर्स को करने के लिए इंटर में कम से कम 50% या उससे ऊपर मार्क होने चाहिए। इस कोर्स को करने के क्या फायदे हैं, आइए जान लेते हैं। इस कोर्स को करने के दो फायदे हैं। आपको स्नातक नहीं करना पड़ेगा क्योंकि यह कोर्स स्नातक के समकक्ष है। दूसरा फायदा है, आप टीचिंग के लिए अप्लाई कर ही पाएंगे क्योंकि यह 4 वर्षीय B.ED course है। अगर आपको इसी प्रकार की जानकारी चाहिए, अगर आप चाहते हैं आपको सही सटीक विस्तार से जानकारी मिलती रहे तो आप इस चैनल से जुड़ सकते हैं। अब आइए तीसरी बड़ी खबर के बारे में जान लेते हैं। तीसरी बड़ी खबर यूपी टेट सर्टिफिकेट को लेकर है। यूपी टेट सर्टिफिकेट अभ्यर्थियों को अगले हफ्ते से डाइट पे वितरण किए जाएंगे, लेकिन अभ्यर्थियों को यूपी टेट सर्टिफिकेट प्राप्त करने के लिए कौन-कौन से दस्तावेज साथ में ले जाने होंगे, आइए इसके बारे में जान लेते हैं। सचिव परीक्षा नियामक ने जो बताया है उस आधार पर मैं आपको बता रहा हूं कि टीटी का सर्टिफिकेट लेने के पूर्व अभ्यर्थियों को साथ में इन इन दस्तावेजों को लाना पड़ेगा। पहला, हाई स्कूल का सर्टिफिकेट, दूसरा इंटरमीडिएट के अंक पत्र और प्रमाण पत्र, तीसरा बीटीसी या बीएड का मूल प्रमाण पत्र और साथ ही साथ अपनी एक पास का फोटो ले जाना अनिवार्य होगा डाइट पे, क्योंकि मिलान के बाद ही टीटी का सर्टिफिकेट संबंधित अभ्यर्थी को जारी किया जाएगा। इसलिए आप सभी जितने अभ्यर्थी हैं जो सर्टिफिकेट वितरण में जाने वाले हैं अपना सर्टिफिकेट लेने के लिए, वे सभी अभ्यर्थी इन दस्तावेजों को साथ में लेकर जाएं, अन्यथा आपको सर्टिफिकेट नहीं मिलेगा। अब आइए चौथी बड़ी खबर के बारे में जान लेते हैं। चौथी बड़ी खबर उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की है। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा असिस्टेंट अकाउंटेंट का इंटरव्यू बहुत पहले ही कराया जा चुका है, लेकिन अभी तक उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने असिस्टेंट अकाउंटेंट का रिजल्ट घोषित नहीं किया है। इसका क्या कारण है? अभ्यर्थी कमेंट करके पूछते हैं, अभ्यर्थी भी परेशान रहते हैं, साथ ही साथ मैं भी परेशान रहता हूं और ईश्वर से ही कामना करता हूं इन अभ्यर्थियों को ज्वाइनिंग जल्द से जल्द मिले। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा असिस्टेंट अकाउंटेंट का रिजल्ट जल्द से जल्द निकाल दिया जाए। लेकिन रिजल्ट ना जारी करने का कारण क्या है, आइए इसके बारे में जान लेते हैं। जैसा कि आप सभी को मालूम होगा, इसका मामला कोर्ट में है। अगर कोर्ट में उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा एफिडेविट लगा दिया जाए तो यह रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा, लेकिन अभी तक उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा ऐसा कोई कार्य नहीं किया गया है। यही सब जानते हैं, मामला कोर्ट में है, नियमावली तैयार है। नियमावली तैयार होने के बाद अगर उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग कोर्ट में एफिडेविट लगा दे, रिजल्ट घोषित कर दे, नीचे लिख दे कि हाई कोर्ट का जो निर्णय होगा वह सर्वमान्य होगा, तो उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग रिजल्ट घोषित कर सकता है। लेकिन ऐसा क्यों नहीं कर रहा है उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग? क्यों नहीं रिजल्ट घोषित कर रहा है? या किसी के समझ में नहीं आ रहा है, ना अधिकारी ना कर्मचारी कुछ बताने को तैयार हैं। मामला फंसा पड़ा है। अभ्यर्थियों को धैर्य बनाने के अलावा कुछ नहीं बचा है। आप सभी धैर्य बनाए रखें। जो भी मुझे जानकारी प्राप्त होगी मैं आपको जानकारी समय-समय पर देता रहूंगा। अगर आपको इसी प्रकार की जानकारी चाहिए तो आप RCN news channel से जुड़ सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जय हिंद।